छत्तीसगढ़ में शुक्रवार को सबसे बड़ा एंटी नक्सल ऑपरेशन चलाया गया था, जिसमें 31 नक्सलियों के मारे जाने की खबर सामने आई थी। आपको बता दें कि मुठभेड़ दंतेवाड़ा नारायणपुर जिले के बॉर्डर पर हुई। इस दौरान ए के फोर्टी सेवन समेत कई ऑटोमेटिक हथियार बरामद हुए थे, जिसके बाद सेना के जवान सर्चिंग अभियान चला रहे हैं, लेकिन इसके बाद अब कई रिकवरी नहीं हुई है। आपको बता दें कि जहां सर्चिंग के बाद सेना के जवान वापस लौटेंगे, जवान कई पहाड़ों को क्रॉस कर कर नदी नालों को पार कर नक्सलियों को कोर एरिया में पहुंचे थे। आपको बता दें कि इस सफल अभियान का नेतृत्व बस्तर आईजी पी सुंदर राज के मार्गदर्शन में दंतेवाड़ा एसपी गौरव राय और नारायणपुर एसपी प्रभात कुमार ने किया है।
को ख़त्म करने के लिए, नक्सल को खदेड़ने के लिए एनकाउंटर चल रहा है और एनकाउंटर जैसे ही रात हुई तब तक 28 नक्सलियों के शव बरामद हुए हैं। सुबह आठ बजे की अभी जानकारी बस्तर आईजी रेंज पी सुंदरराज के कार्यालय से दी गई है, जिसमें 31 माओवादियों के शव बरामद किए गए हैं। वहीं सीआरपीएफ, सीएफ की टुकड़ियां भी पहुंची जा रही है। मैं आपको बता देता हूं, यहां पर गृह मंत्री अमित शाह ने जिस हिसाब से छत्तीसगढ़ की जनता से वादा किया था, नक्सल मुक्त करने का जो वादा किया था, कहीं ना कहीं वो सार्थक साबित हो रहा है। छत्तीसगढ़ में नक्सलवाद आखिरी दम पर है। यहाँ पर केंद्र से पूरी की पूरी फोर्स मिल रही है, वहीं फोर्स की सहायता से पूरे एरिया में सर्चिंग ऑपरेशन जारी है। कई नक्सलियों के घायल घायल होने की भी जानकारी मिल रही है। पीएलजी बटालियन की छः नंबर कंपनी को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि इसमें बड़े कैडर के माओवादियों के मारे जाने की भी खबर है, जिसमें सबसे बड़ा देखा जाए तो दो डीवीसीएम मेंबर भी इसमें शामिल है। अब यही देखना बाकी है कि कहीं ना कहीं ये पूरी जानकारी आती है और उसमें और कितने माओवादियों के मारे जाने की खबर आती है। फिलहाल छत्तीसगढ़ पुलिस का एक जवान यहाँ पर घायल हुआ है, जबकि उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। कल रात को मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय हो या फिर छत्तीसगढ़ के गृह मंत्री विजय शर्मा, सब कहीं ना कहीं इस माओवाद घटना पर पूरी नज़र बनाए हुए हैं। कैमरामैन जर्नलिस्ट के साथ आर ओ सी राजपुरोहित, सच बेधड़क, जगदल।